गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं Vikas Kumar और आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसे कि हमारा चैप्टर टू चल रहा है अम्ल क्षार और लवण वाला, तो इसकी अगली जो वीडियो है हमारी नाइन, ठीक है, उसमें आप देख रहे होंगे कि सोडियम धावन सोडा है, ठीक है, उस पर हमें आज चर्चा करनी है Washing Powder पे। तो <clears throat> सबसे पहले देखते हैं कि इसका रासायनिक नाम क्या है, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट। आपको पहले भी बताया था कि जब हम किसी का केमिकल नेम लिखते हैं तो अणुसूत्र के अकॉर्डिंग लिखा जाता है। Sodium Na carbonate CO three deca ten के लिए डेका लगा है यहाँ, और हाइड्रेट एच टू ओ के लिए लगा है, ठीक है। तो आसान है, अणुसूत्र के अकॉर्डिंग अगर आप रासायनिक नाम याद रखोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप इसका जो है अणुसूत्र के हिसाब से रासायनिक नाम बड़ी आसानी से याद रख सकते हो। इसके बाद है हमारी बनाने की विधि। हम आपको इसको कैसे बनाएंगे प्रयोगशाला में, हमारे पास सोडियम बाइकार्बोनेट होना चाहिए, N A H C O three, N A H C O three. इसके बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं, इससे पहला टॉपिक क्या था ये N A H C O three. मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या है N A H C O three, खाने का सोडा, ठीक है। ये क्या है, खाने का सोडा है। यानी कि जब हम खाने के सोडे को डायरेक्टली गर्म करते हैं तो क्या बनता है, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट प्राप्त होता है। यहाँ एन ए के कितने अणु हैं, दो, ठीक है, एन ए के दो, तो एन ए के दो अणु इस तरीके से पूरे हो जाएंगे। अब ऐसे ही एच के कितने अणु हैं, दो, तो एच के दोनों अणु यहाँ आ जाएंगे। ऐसे ही आपके पास कार्बन के अणु दो है, तो सी, एक ये सी है, एक ये सी है। ऑक्सीजन के कितने हैं, दो तीन छः, तो तीन चार और दो वे छः। अब ये जो सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये निकल के गैस के रूप में बाहर चली जाएगी, तो इसलिए इसको तीर के निशान द्वारा हम शो करेंगे, दिखाएंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ ये जो हमारे पास शुष्क सोडियम कार्बोनेट प्राप्त हुआ, इस शुष्क सोडियम कार्बोनेट को हम पानी के साथ, ठीक है, घोल देंगे, मिक्स कर देंगे या इसके साथ क्रिया करा देंगे, तो क्या क्लियर हो जाएगा आपका सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट। इस तरीके से आप प्रयोगशाला में जो धोने का सोडा है, कपड़े धोने का सोडा, Washing Powder, उसको बना सकते हो। इसके बाद चर्चा करते हैं इसके भौतिक गुणों की। भौतिक गुणों में क्या है, पहले भी कई बार बता चुका हूँ कि भौतिक गुणों में वो बात लिखनी होती है जो हमें देखने से, सूंघने से, छूने से, ठीक है, मिलती है। तो भैया इसका जो रंग होगा सफ़ेद होगा, सभी को पता है। जो Washing Powder होता है उसका रंग सफ़ेद होता है और क्रिस्टलीय ठोस होता है, मतलब छोटे-छोटे अणु, क्या बोलते हैं उनको, क्रिस्टल, छोटे-छोटे अणु होते हैं उनको क्रिस्टल कहते हैं। और सबसे मजे की बात है कि पानी में घुल जाता है, खासकर इसके बारे में सभी को पता होगा, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा रासायनिक गुण। रासायनिक गुण में क्या हो जाएगा, उल्टा, आप इसको उल्टा जो है कर सकते हो। जैसे ही आप इसको गर्म करोगे ठीक है, सोडियम डेका का, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट को डायरेक्ट गर्म करोगे तो इसका जो जल है वो सारा का सारा बाहर निकल जाएगा और आपके पास शुष्क सोडियम कार्बोनेट बचेगा। ये इसके रासायनिक गुणों में आ जाता है। ठीक है, इसके बाद हमारा इसी में ही एक बहुत बढ़िया टॉपिक है जिसको बोलते हैं हम उत्फुल्लन। उत्फुल्लन कई बार आ सकता है पेपर में, तो उत्फुल्लन क्या है? उत्फुल्लन क्रिया यही है कि जब हम किसी जलयोजित लवण को गर्म करते हैं तो गर्म करने के दौरान इसका जो जल है वो अलग हो जाता है, जिसको उत्फुल्लन कहते हैं। आपको नोट्स के माध्यम से मैं भेज दूंगा इसकी डेफिनेशन, बढ़िया टॉपिक है। ठीक है, मुझे उम्मीद है ये समझ में आ रहा होगा। इसके बाद उपयोग, उपयोग भी आप सभी इसके बारे में जानते ही होंगे, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है उपयोग। ठीक है, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट के उपयोग जो है सभी को पता है, washing powder किस यूज में किस काम में आता है। ठीक है, जल की कठोरता को दूर करने के लिए, जल की कठोरता को दूर करने के लिए ये जल की जो कठोरता है उसको दूर कर सकता है। इसके अलावा प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में भी, अभिकर्मक के बारे में आप जानते होंगे, अभिकर्मक क्या होता है पहले वीडियोज में बता चुका हूँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि अभिकर्मक क्या होता है। ठीक है, इसके बाद <clears throat> कागज़, कांच, बोरेक्स, बहुत सारी चीज़ों को बनाने में और पेट्रोलियम के शोधन में भी इसका उपयोग किया जाता है। आग बुझाने यंत्रों में भी इसका उपयोग कर सकते हैं, आग बुझाने वाले यंत्रों में इसका उपयोग कर सकते हो। यदि आपसे पूछा जाता है कि आग बुझाने वाले यंत्रों में इसका उपयोग क्यों करते हैं, तो आप कह सकते हो कि जब हम सोडियम कार्बोनेट को गर्म करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो आग को बुझा सकती है। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस आग को बुझा सकती है और वो कब प्राप्त होगी? जब आप सोडियम कार्बोनेट को गर्म करोगे। ठीक है, तो यदि आपसे ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि आग बुझाने के लिए सोडियम कार्बोनेट का क्या रोल है, क्या महत्व है, तो आप ये बता सकते हो। इसके अलावा कपड़ों की सफाई में भी, बर्तनों की सफाई में भी, ठीक है, washing powder का इस्तेमाल कर सकते हैं और सुहागा बनाने में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। ठीक है, नमस्कार। नेक्स्ट वीडियो में फिर चर्चा होगी नेक्स्ट टॉपिक पर। धन्यवाद।